नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर वाघ और आज हम बात करेंगे ऑस्टियोपोरोसिस के बारे में। दोस्तों, ऑस्टियोपोरोसिस यानी हड्डियों का कमज़ोर होना। वीडियो शुरू करने से पहले मैं ये कहना चाहूँगी कि अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि मेरे आने वाले अगले सारे वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये जो हम डिस्कस करने वाले हैं छः प्रॉब्लम है तो आपकी हड्डियाँ कमज़ोर होने में टाइम नहीं लगता। आपके बॉडी में हड्डियाँ कमज़ोर होने की मात्रा या रेट फास्ट होता है। तो ये कौन से प्रॉब्लम है जिसको हम रिस्क फैक्टर्स भी बोल सकते हैं। तो ध्यान में रखिए access, A C C E S S. A यानी अल्कोहल। अगर आपको अल्कोहल या शराब लेने की आदत है तो आपकी हड्डियाँ कंपैरेबली यानी दूसरों के मुकाबले जल्दी कमज़ोर होने की ज़्यादा संभावना होती है। सी यानी कि कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स यूज़। अगर आप कोई भी बीमारी में कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स लेते हैं या आपके डॉक्टर हमेशा आपको कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स देते हैं तो आपकी हड्डियां जल्द से जल्द कमज़ोर होने में मदद होती है। आगे का रिस्क फैक्टर है सी यानी कि कैल्शियम। अगर आपके खून में या आपके खाने में कैल्शियम की मात्रा बहुत ही कम है तो आपकी हड्डियां जल्द से जल्द कमज़ोर हो जाती है, आपकी ऑस्टियोपोरोसिस की प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ती है। आगे का रिस्क फैक्टर है ई यानी ईस्ट्रोजन। ईस्ट्रोजन हमारे बॉडी में जो होता है पुरुषों में कम मात्रा में पैदा होता है, लेकिन महिलाओं में इसकी मात्रा ज़्यादा होती है। अगर आपके शरीर में होने वाला ईस्ट्रोजन की लेवल कम है तो आप ऑस्टियोपोरोसिस का शिकार बन सकते हैं। महिलाओं में जब उनकी माहवारी यानी पीरियड्स धीरे धीरे कम होती है या जब पीरियड्स बंद होते हैं तो ईस्ट्रोजन प्रोडक्शन यानी ईस्ट्रोजन पैदा होने की मात्रा कम होती है और यही वजह है कि 40 इयर्स के बाद महिलाओं में फ्रैक्चर्स होने के प्रॉब्लम ज़्यादा होते हैं। तो ध्यान में रखिए, अगर आपके बॉडी में ईस्ट्रोजन की मात्रा कम है तो आप ऑस्टियोपोरोसिस का शिकार बन सकते हैं। आगे का रिस्क फैक्टर है स्मोकिंग। अगर आपको स्मोकिंग की आदत है तो आप ऑस्टियोपोरोसिस का शिकार बन सकते हैं। स्मोकिंग आपके फेफड़ों के साथ ही आपके हड्डियों को फास्ट रेट में कमज़ोर बना देता है। लास्ट और आखिरी रिस्क फैक्टर है सीडेंटरी लाइफस्टाइल। दोस्तों, बहुत सारे लोगों की सीडेंटरी लाइफस्टाइल होती है, यानी उनका काम बैठे-बैठे ही करने वाला होता है। जो महिलाएं या बुज़ुर्ग जो काम पे नहीं जाते, घर पे ही रहते हैं, लेकिन ज़्यादा समय के लिए वो बैठे-बैठे ही रहते हैं, उनमें भी हड्डियां कमज़ोर होने की ज़्यादा संभावना होती है। दोस्तों, तो यह छह फैक्टर है जो रिस्क फैक्टर है और अगर आप इस पर काम करेंगे तो आपकी हड्डियां कमज़ोर होने से आप रोक सकते हैं या आपकी हड्डियां कमज़ोर होने का रेट आप कम कर सकते हैं। दोस्तों, मुझे पता है आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगेगी। Please share this video with your friends, colleagues and relatives and bye bye.